कैसे हो दोस्तों? जाहिर होगा कि आप अच्छे होंगे, अगर नहीं तो कमेंट में बताना कि क्या समस्या है। दोस्तों आज हम इस वीडियो में sodium chloride nasal drops के बारे में जानेंगे कि इसे किस तरह से यूज करना चाहिए, यानी इसका यूज कैसे किया जाता है, इसके बारे में आपको बड़ी अच्छी जानकारी देने वाली हूं। तो वीडियो को पूरा जरूर देखें और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। दोस्तों sodium chloride nasal drops जो होती है वह नाक की समस्याओं को दूर करने में काम में आने वाली एक तरह की ड्रॉप्स वाली दवा होती है। यह नाक से पानी का टपकना, नाक की एलर्जी होना, नाक का सूखापन लगना, नाक की सर्दी होना, नाक का भारी भारी लगना, नाक में जलन होना आदि तरह की समस्याओं के अंदर इस दवा का उपयोग किया जा सकता है। यानी डॉक्टर के द्वारा नाक में पानी के टपकने वाली स्थिति के अंदर अगर नाक की एलर्जी है तो उस स्थिति के अंदर नाक अगर सूखी सूखी लगती है तो उस स्थिति के अंदर नाक की सर्दी होती है या फिर नाक भारी भारी लगती है या फिर नाक में जलन होती है तो उस स्थिति के अंदर sodium chloride nasal drops का यूज करने की सलाह डॉक्टर के द्वारा दी जाती है। इसका मतलब है कि अगर आपको इनमें से किसी भी तरह की समस्या होती है तो आप इस ड्रॉप्स का यूज कर सकते हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि अगर आप इसका यूज कर रहे हैं तो आपको यह पता होना चाहिए कि इसे किस तरह से यूज करना चाहिए। दोस्तों इसे यूज करने के लिए निम्न तरह की स्थितियों को फॉलो करना होगा। नंबर वन, अपने हाथों को साफ कर लें और साफ पानी में धोएं। नंबर टू, बोतल को हल्का सा हिलाएं और ड्रॉप्स को निकालें। नंबर थ्री, अपने सर को थोड़ा सा पीछे की ओर ले जाएं और फिर अपने नाक में डालकर हल्का सा दबा दें। नंबर फोर, बोतल को नीचे की तरफ झुका लें और एक से दो बूंद दवा को नाक में डाल दें। नंबर फाइव, फिर अपनी नाक को साफ पानी से धोएं। आप इस तरह से दो से तीन बार एक दिन के अंदर इस दवा का उपयोग कर सकते हैं, लेकिन ज्यादा से ज्यादा एक हफ्ते तक इसका यूज करना चाहिए। अगर आपको नाक में समस्या जैसे जुकाम, सर्दी और साइनस जैसी प्रॉब्लम ज्यादा दिनों तक होती रहती है तो आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए, क्योंकि आपको सही सलाह जो दे सकते हैं। इस तरह से दोस्तों sodium chloride nasal drops का यूज आपको करना चाहिए। वैसे जब आप डॉक्टर से इस ड्रॉप्स को लेकर आते हैं तभी भी डॉक्टर से इसके यूज के तरीके के बारे में पूछ लें तो अच्छा रहता है, क्योंकि आपको सही और सटीक जानकारी मिल जाती है। वैसे आपको बता देते हैं कि हमने sodium chloride nasal drops का एक अलग वीडियो बना रखा है, तो अगर आप उस वीडियो को देखने की रुचि रखते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। बाकी आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।